श्री राम जय राम जय
जय जय जय हनुमान गोसाई, कृपा करहु गुरुदेव की नाही। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के अपने ही प्यारे परिवार हनुमान सेवा परिवार में। आशा करते हैं कि प्रभु श्री हनुमान जी और परम पूज्य बाबा नीब करोली महाराज जी आप सभी भक्तगणों पर असीम कृपा बनाए रखें। दोस्तों, परम पूज्य बाबा नीम करोली महाराज जब सशरीर रहे हैं तब उन्होंने कभी भी अपनी प्रत्यक्ष लीला या अपनी अप्रत्यक्ष लीला का आधिपत्य नहीं लिया। अर्थात उन्होंने हमेशा यही कहा कि हम कुछ नहीं करते, हम कुछ नहीं जानते, यह सब ईश्वर करता है। महाराज जी ऐसा इसलिए कहा करते थे ताकि हर भक्त का, हर मनुष्य का अपने ईश्वर में दृढ़ विश्वास बनता रहे और सदैव धर्म का प्रचार होता रहे। एक ही शरीर रूप में अगर मनुष्य विश्वास करने लगेंगे तो उस शरीर के ढल जाने पर उनका विश्वास क्षीण भी हो सकता है। अतः ईश्वर स्वयं जब आते हैं तब मनुष्यों का ध्यान अपने शरीर से खींचकर उस परमपिता निराकार परमेश्वर की ओर ले जाते हैं, जिसकी बनाई सृष्टि में हर मनुष्य अपना जीवन व्यतीत करता है और जन्म दर जन्म के चक्रों को पूर्ण करता है। महाराज जी कब कहाँ किस भक्त को किस रूप में मिल जाते हैं यह उन्हीं की इच्छा से होता है। कई बार हम उन्हें उस समय भी नहीं पहचान पाते या कई बार वह घटना घटने के तुरंत बाद हमें एहसास होता है कहीं वो महाराज जी तो नहीं थे। यह सब बातें आगे जाकर यही प्रमाणित करती हैं कि हमारा जीवन पूर्ण रूप से नियंत्रण में है और नियंत्रण में है उन गुरु द्वारा, उन ईश्वर द्वारा ही जिनकी भक्ति हम करते हैं, जिनसे हम प्रेम रखते हैं, जिनके लिए हम समर्पित रहते हैं। वास्तव में देखा जाए तो महाराज जी ने भक्ति की कोई परिभाषा ही नहीं रखी, ना ही कोई महाराज जी ने एक ही रास्ते द्वारा भक्त को ईश्वर तक पहुंचने का मार्ग दिखाया। महाराज जी सदैव बहुत ही सरलतम भक्ति पर विश्वास करते थे और जो मनुष्य जैसा है उसे उसी रूप में ईश्वर को भजने का कहते थे। ना विधि न विधान न क्रिया न कर्म, भक्ति को सिर्फ प्रेम से जोड़े रखो, यही महाराज जी का सर्वसमर्थ संदेश होता था। कहा जाए तो महाराज जी मुख्यतः मनुष्य का मन परिवर्तित करते थे और उसे ईश्वर की ओर मार्गदर्शित करते थे, जो कि स्वयं हनुमान जी का काम है। वह प्रभु श्री राम के कार्यों में सदैव लगे रहते हैं और हर मनुष्य को प्रभु श्री राम जी के मार्ग की ओर ही अग्रसर करते हैं। चाहे छोटे से छोटा काम हो या महान से महान काम हो, हनुमान जी ने भी कभी इसका आधिपत्य नहीं लिया और सदैव यही कहा कि हम तो कुछ भी नहीं करते, ये तो हमारे प्रभु श्री राम की कृपा है। अगर राम जी की कृपा ना हो तो मैं तो एक तिनका भी ना उठा पाऊँ, और अगर मेरे राम जी की कृपा हो जाए तो मैं संजीवनी बूटी तो क्या पूरा पहाड़ ही उठा लाऊँ। और दोस्तों, हनुमान जी और महाराज जी जब यह करते हैं तो उनका एक ही पर्याय होता है कि मनुष्य किसी एक ही रूप से ना बंधे, क्योंकि इस जीवन के दौरान मनुष्य सिर्फ एक भ्रम का जीवन जीता है और वह अगर इस भ्रम के परे अपने ईश्वर को पहचान लेता है तो उसके जन्म जन्म सिद्ध हो जाते हैं। आज आपको एक ऐसा ही वृत्तांत सुनाएंगे जहाँ पर महाराज जी ने एक विदेशी भक्त पर असीम कृपा करी और सारा आधिपत्य ईश्वर को ही दे दिया। इससे पहले हम आगे बढ़ें, आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, आपके सिर्फ 5 सेकंड लगेंगे। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक महाराज जी का कथा प्रसाद पहुंचे। और जो लोग प्रथम बार वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आने वाले सारे नए वीडियो आप तक सर्वप्रथम पहुँचें।
और साथ ही दोस्तों, अब हमने आप सभी के लिए WhatsApp channel की भी शुरुआत कर दी है। आप सभी वहां पर फॉलो कर सकते हैं और वहां पर आप अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं। हमारे नए WhatsApp channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही हम कमेंट बॉक्स में पिन भी कर देंगे। आइए अब ले चलते हैं आपको बिना देरी करे इस बहुत ही अद्भुत वृत्तांत पर। दोस्तों, ये घटना 1972 के आसपास की है। उस समय रामदास ने ओहियो में एक व्याख्यान दिया था। वहाँ पर रामदास ने महाराज जी और भक्ति मार्ग के बारे में लोगों को अवगत कराया था। वहीं पर एक नौजवान लड़के ने रामदास का व्याख्यान सुना तो उसे आशा की एक नई किरण दिखाई दी। वह तुरंत विमान द्वारा टिकट करके नई दिल्ली पहुंचा। वहां से उसने टैक्सी करी और फिर kainchi dham आ गया। यानी रामदास के व्याख्यान करने के मात्र 36 घंटे के भीतर वह kainchi dham पहुंच गया। चूँकि वह ओहियो अमेरिका से आ रहा था, अतः उसे भारत में बहुत ही गर्मी महसूस हुई। इसीलिए kainchi dham में प्रवेश करते समय उसने अपनी कमीज उतार रखी थी, क्योंकि उसे बहुत ही गर्मी महसूस हो रही थी। जब उसने आश्रम में प्रवेश किया तब महाराज जी का एक भक्त वहाँ पर उपस्थित थे, जिन्होंने कई साल पूर्व डॉक्टरी पेशा छोड़ दिया था। उस डॉक्टरी भक्त ने देखा कि उस अमेरिकन नौजवान लड़के के सीने पर चकत्ते उभर आए हैं और छोटे छोटे दाने हो रखे हैं। तब उसने उस आगंतुक को आश्रम में बिठाया और पूछा कि वह कहाँ से आया है। उसने डॉक्टरी भक्त को अपनी व्यथा सुनाई और बोला कि इन्हीं चकत्तों के इलाज के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ। तब डॉक्टरी भक्त ने उस अमेरिकन नौजवान से पूछा कि क्यों वहाँ पर इलाज नहीं कराया जा सकता। उस लड़के ने कहा कि वहाँ उसने बहुत डॉक्टरों को दिखाया, परंतु सभी डॉक्टरों ने उसे अब असाध्य रोग कहा है। साथ ही उसने ये भी बताया कि मैंने इसके इलाज के लिए काफ़ी इंजेक्शन लगवाए और मलहम भी लगाए, किंतु कोई लाभ मुझे नहीं हुआ। मैंने जब रामदास जी से महाराज जी के बारे में सुना तो मुझसे रहा नहीं गया और मैं सीधा यहीं अपना इलाज कराने आया हूँ। उस डॉक्टर भक्त ने अपनी डॉक्टरी दिखाने के लिए कहा कि ये बेवकूफ़ी है, ये तो केवल मात्र टीनिया कॉर्पस है, इसका इलाज बहुत ही आसानी से हो जाता है। अभी हमारे आश्रम का लड़का द्वारका नैनीताल जा रहा है, मैं उसे बोल दूंगा, वह वहाँ से गंधक घोल ले आएगा, जिससे यह रोग तुरंत समाप्त हो जाएगा। तब उस अमेरिकन लड़के ने कहा कि जी आपकी बहुत कृपा होगी, क्योंकि 2 दिन पहले ही मैंने रामदास जी से मिला था और उनसे मिलने के बाद ही मैंने निश्चय किया कि इस असाध्य रोग का इलाज मुझे महाराज जी के पास ही मिल सकता है, उनके आश्रम में ही मिल सकता है। तत्पश्चात उस डॉक्टरी भक्त के कहने पर आश्रम का दूसरा लड़का द्वारका गंधक घोल ले आया। उस डॉक्टरी भक्त ने उस अमेरिकन लड़के को लगाने की विधि समझाई और विश्वास दिलाया कि थोड़े दिनों में ये दाने ठीक हो जाएंगे। तब उस अमेरिकन नौजवान लड़के ने कहा कि शुक्रिया, अब मैं एक हफ्ते के लिए बद्रीनाथ जा रहा हूँ। यह कहकर वह आश्रम के बाहर ही नज़दीकी चाय की दुकान पर चाय पीने के लिए चला गया। जो ही वह अमेरिकन लड़का वहाँ से हटा, वह डॉक्टर भक्त यह सोच में पड़ गया कि उसे प्रैक्टिस छोड़े हुए कई साल हो गए हैं, उसका अभ्यास भी छूट गया है, बीच में उसने किसी मर्ज का इलाज नहीं किया। कहीं ऐसा ना हो कि पता नहीं उसने रोग को ठीक से समझ पाया हो या ना समझ पाया हो और कहीं गलत चिकित्सा हो गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे। साथ ही उसे महाराज जी का भी ख्याल आया कि अगर उसका इलाज गलत पड़ गया तो महाराज जी की भी बदनामी होगी, हमारे kainchi dham की भी बदनामी होगी। ये तमाम बातें, तमाम विचार वह सोचता हुआ डॉक्टर अपने कमरे में गया और चिकित्सा की कुछ पुरानी पुस्तकें देखने लगा, ताकि जो उसने उपचार बताया है इसके लिए वह संतुष्ट हो सके। जब उस डॉक्टर भक्त ने अपनी पुस्तकें टटोली तब उसे ज्ञात हुआ कि उसने मर्ज को ठीक से समझा नहीं और उसने उस अमेरिकन नौजवान लड़के को गलत दवा दे दी है।
वह डॉक्टर भक्त अपनी पुस्तक को छोड़कर तुरंत चाय की दुकान की ओर दौड़ा ताकि उस लड़के से मिलकर उसे दी गई दवा वापस ले सके। लेकिन जब तक वह चाय की दुकान पर पहुंचा तब तक वह लड़का गाड़ी में बैठ चुका था और उसकी गाड़ी वहां से चल दी थी। उसके जाने के बाद डॉक्टर भक्त पछताने लगा कि कहीं इस दवा का उल्टा असर हुआ तो महाराज जी के प्रतिनिधि के रूप में मैं असफल हुआ तो क्या होगा। वह यही धारणा लेकर लौटेगा ना कि महाराज जी के पास जो लोग रहते हैं उन्हें कोई ज्ञान नहीं है, वे सब बेवकूफ़ और अयोग्य हैं। उस अमेरिकन लड़के के जाने के बाद एक सप्ताह से डॉक्टर डरा हुआ था। उसे बार बार लग रहा था कि उसने बहुत भयानक काम कर दिया है जिसका वो पछतावा भी नहीं कर सकता। यूं ही प्रतिदिन शंकाओं और दुविधाओं के बीच उस डॉक्टर भक्त का दिन ढलता रहा और तकरीबन 6-7 दिन होने के बाद वह अमेरिकन लड़का बद्रीनाथ से वापस लौट आया। डॉक्टर ने जब उसे kainchi dham में प्रवेश करते दूर से देखा तो दौड़ते हुए आ गया और बोला कि मुझे क्षमा करना मित्र। उस अमेरिकन लड़के ने कहा कि किस बात की क्षमा? तब डॉक्टर भक्त ने बताया कि मैंने जोश ही जोश में आपको जो दवा बता दी थी वह शायद उस मर्ज के लिए उचित नहीं थी और मुझे आशंका है कि आपको उससे बहुत तकलीफ हुई हो। दूसरी तरफ अमेरिकन नौजवान उनकी बातें सुनकर बड़ा ही आश्चर्यचकित हुआ। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि डॉक्टर साहब ऐसी उल्टी बातें क्यों कर रहे हैं। तत्पश्चात उसने अपना शर्ट उठाकर कहा कि देखो, मैं पूर्ण रूप से ठीक हो गया हूँ। उस डॉक्टर भक्त ने जब ये देखा तो काफ़ी खुश हुआ कि उसके सीने पर अब एक भी दाना नहीं है, वह पूरी तरह से साफ़ हो गया है और वह पूर्ण रूप से रोग मुक्त भी हो गया है। लेकिन ये कैसे हुआ? उसने अपनी पुस्तकों में पाया था कि उसने जो दवाई बताई है वह पूर्ण रूप से गलत है, अतः उसके द्वारा दी गई दवा से तो ऐसा संभव नहीं था। तब उस अमेरिकन नौजवान लड़के ने उन्हें यह भी बताया कि जब वह बद्रीनाथ पहुंचा तो उसके सीने पर बहुत जलन होने लगी थी। उसी समय वहाँ पर एक साधु आया और उसने मुझे अपने सीने से लगा लिया। जब उसने मुझे अपने सीने से लगाया तो पता नहीं क्यों मुझे अपने सीने पर बहुत ही अजीब सी ठंडक महसूस हुई। उस साधु ने मुझे कुछ कहा तो नहीं, बस अपने गले लगाकर वापस चला गया और मैं आगे की यात्रा पूर्ण करने के लिए अग्रसर हो गया। और वापस लौटते लौटते मेरी पूरी बीमारी ही ठीक हो गई। यह सब आपने जो दवा दी थी उसी का असर है और मैं आपको इसके लिए बहुत धन्यवाद देता हूँ। परंतु डॉक्टर वास्तविक स्थिति जानता था। उसे भली भांति ज्ञात था कि महाराज जी के सिवा वो साधु कोई और नहीं हो सकते। वह डॉक्टर भक्त दौड़ा दौड़ा महाराज जी के कमरे की खिड़की के पास गया तो उसने दूसरी तरफ महाराज जी को ही खिड़की के अंदर बैठे पाया। तो वह डॉक्टर बोला कि महाराज जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने उस लड़के को ठीक कर दिया। खिड़की के दूसरी ओर बाबा बैठे मंद मंद मुस्कुरा रहे थे और बाबा ने बस इतना ही कहा, सब ईश्वर की कृपा है। इतनी बड़ी अद्भुत विलक्षण लीला महाराज जी ने बद्रीनाथ में जाकर कर दी, परंतु उसका आधिपत्य स्वयं बिल्कुल भी नहीं लिया और उसे ईश्वर की कृपा बताया। ईश्वर अर्थात स्वयं बाबा महाराज जी। और यहाँ पर यह भी प्रमाणित किया कि महाराज उस ईश्वर का वही स्वरूप हैं जिनकी कृपा भक्त पर हो जाए तो असाध्य रोग भी चुटकी बजाते ही ठीक हो जाता है या गलत दवा लगने के बाद भी मर्ज पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है। और महाराज जी की यही कृपा सदैव सभी भक्तों पर बने रहे, इसी की हम सहृदय प्रार्थना करते हैं। आशा करते हैं आज का ये प्यारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों जल्दी एक और ऐसे ही शुभ अंक के साथ। तब तक अपना और अपने माता पिता का संपूर्ण रूप से ख्याल रखिए और प्रभु श्री राम जी के गुणगान करते हुए बाबा hanuman ji और महाराज जी की निस्वार्थ होकर सेवा करते रहिए। जय सिया राम।